Hello guys, welcome to our channel. मैं देवेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि एक नॉर्मल bonsai को हम अट्रैक्टिव और ओल्डेस्ट लुक कैसे दे सकते हैं।
फाइकस का bonsai है, इसे अपन MOSS से decore करेंगे। MOSS इसे काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देगा, तो मैंने सोचा इस पे MOSS का decoration करना चाहिए। ये जो मिट्टी मैंने इसके ऊपर तक चढ़ा रखी है, इसका एक रीज़न है। मैंने इसमें रूट डेवलप करने के लिए ये सारा सब कुछ किया है। इस पर एक पॉलीथीन रैप कर रखी थी मैंने, जो अभी मैंने हटाई है। अब लगभग एक महीने में इसे इस तरह से रखूँगा। तो मैंने सोचा उस, अ, सारे टाइम में मैं इसे MOSS से decore कर देता हूँ, तो अगर वो लुक अच्छा लगेगा तो मैं उसे कंटिन्यू रखूँगा। तो अब हमें MOSS कैसे और कहाँ से कलेक्ट करनी है, चलिए वो देख लेते हैं। जहाँ moisture है वहाँ MOSS का होना ऑब्वियस है। तो ऐसा कोई भी एरिया देख सकते हैं आप जहाँ पे, अ, रेगुलरली पानी भरा रहता है आसपास, तो वहाँ पर आपको MOSS इजीली मिल जाएगी। मेरे खेत पे ट्यूबवेल है, तो मैंने आसपास देखा तो यहाँ बहुत सारी MOSS थी, तो मैंने सोचा यहीं से मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से लगभग सारी कलेक्ट, ये वो सारी MOSS है जो मैं वहाँ से कलेक्ट करके लाया था। छोटे-छोटे पीस हैं जो मैंने कलेक्ट करे थे, तो उसको आप बस धीरे-धीरे से जमाते जाइए। नीचे से शुरू करिए और धीरे-धीरे फिर इसे ऊपर की तरफ इस तरह से आप इसको जमाना स्टार्ट करिए। ये यूट्यूब पे मेरी पहली वीडियो है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि please like, share and subscribe it. अगर आपको भी gardening पसंद है और आपको भी इस तरह के एक्सपेरिमेंट करना अच्छा लगता है तो ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।
आप इसको हल्का सा स्प्रे से पानी दे सकते हैं, इससे ये जो बीच में स्पेस है वो भी, जो मिट्टी है वो घुल जाएगी। और बस कुछ ही दिनों में ये जो स्पेस आपको दिख रहा है ये भी ओवरकम हो जाएगा, ये पूरा ग्रीन हो जाएगा ये, और उसके बाद ये सुपर लुक देगा।
तो MOSS का सारा काम कंप्लीट होने के बाद आप देख सकते हैं कि कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। तेज धूप में ये ग्रीनरी कैसे चमक रही है। एक bonsai में सबसे अच्छी बात यही होती है कि आप जितना हो सके उसे ओल्डेस्ट लुक में मेंटेन रखें तो वो काफ़ी सुंदर दिखता है। आप इसके साथ रेती से निकले हुए छोटे-छोटे पत्थरों को यूज़ कर सकते हैं, उसका कॉम्बिनेशन इसके साथ काफ़ी अच्छा लगता है। At the end, I would like to say that please stay connected with us, like, share and subscribe. Thank you.